Hello people, welcome back to my channel. सुबह के चार बज के पंद्रह मिनट हो रहे हैं। आज की राइड बहुत स्पेशल होने वाली है। uh, हम आज हमारे एक्टिवा पे हैदराबाद से मुंबई जाने वाले हैं। So I am very excited, बहुत एक्साइटेड हूँ मैं ये राइड के लिए। सो ज़्यादा बात नहीं करते, अपन सीधा मिलेंगे वहाँ पे रोड पे मिलेंगे। चलो बाय बाय।
चलो पापा बाय, मैं जा रहा हूँ। सो गाइस अपन निकल चुके हैं यहाँ से, हैदराबाद से, अपने घर से। थोड़ा थोड़ा करते हुए कुछ ज़्यादा ही लेट हो गया। मैं तीन साढ़े तीन को निकलना चाह रहा था, but four four forty something हो रहा है अभी, फोर फोर्टी हो रहा है। सो अपन जितना जल्दी हो सकते हैं उतना जल्दी जाने का कोशिश करेंगे। सो गाइस मिलते हैं आपको आगे रोड पे। सो गाइस आज का ये अपना पहला ब्रेक है पेद्दापुर फेमस टी पे। एक्चुअली नहीं रुकने वाला था मैं, बट क्या है थोड़ा सा ठंडी ज़्यादा लग रही थी, सो इसीलिए चाय पीने के लिए रुक गया था मैं। सो अभी मिलते हैं आगे आपको।
Hello people, good morning everyone, welcome back to my channel. अभी अपन है ज़हीराबाद में, हैदराबाद से हंड्रेड किलोमीटर्स आ गए हैं अपन। अभी थोड़ा सा उजाला हो चुका है। सो, अभी अपन जितना ज़्यादा हो सकता है उतना ज़्यादा खींचेंगे, क्योंकि ठंडी है, ठंडी में अपन ज़्यादा चला सकते हैं गाड़ी, थोड़ा ठंडा रहेगा इंजन, क्योंकि अपने गाड़ी का छोटा इंजन है। सो अपने को अभी जितना ज़्यादा हो सकता है अभी उतना ज़्यादा अपन खींचेंगे, क्योंकि जैसे ही धूप हो जाएगी अपने को forty, fifty, fifty, sixty kilometres पे अपने को गाड़ी को पंद्रह बीस मिनट का ब्रेक देते रहना पड़ेगा। अभी ठंडी है तो ठंडी में अपन वन फिफ्टी, टू हंड्रेड तक अपन खींच सकते हैं। सो अपन जितना ज़्यादा हो सकता है उतना ज़्यादा अपन अभी क्रूज़ करेंगे। सो, मुंबई अभी है five nine seven, five ninety seven kilometres है अभी, मीन्स लाइक सिक्स हंड्रेड किलोमीटर समझ सकते हैं अपन। सिक्स हंड्रेड किलोमीटर दूर है अपन अपने डेस्टिनेशन से। सो, भाई मैं बहुत ज़्यादा ही एक्साइटेड हूँ, मेरा ये फर्स्ट राइड है इतना लंबा। So I am very excited for this, बहुत ज़्यादा खुश हूँ मैं, मैं पहली बार इतना लंबा राइड कर रहा हूँ। सो I hope बहुत मज़े आने वाले हैं भाई आगे, बहुत ही बहुत मज़े आने वाले हैं आगे। Welcome to Karnataka. Solapur 178 kilometres, Mumbai 574 kilometres है यहाँ से। सो, अपन अभी कर्नाटका में इंटर कर चुके हैं। एक्चुअली हाथ देखिए बहुत ज़्यादा ही ठंडी है यहाँ पे। सो, ऐसे आइस टाइप में फील हो रहा है मेरे को, बहुत ज़्यादा ठंडी, ऐसे स्टोन टाइप हो गया है मेरा हाथ, ठंडी बहुत ज़्यादा है। सो, अपन यहाँ पे फ़ोटोज़ के लिए रुके थे, अपन यहाँ पे फ़ोटोज़ लेते हैं फिर निकलते हैं यहाँ से।
सो ये आज का पहला फ्यूल ब्रेक है अपना। अपन यहाँ पे फ्यूल भरा लिए है, यहाँ से अभी अपन निकल रहे। यहाँ पे एक्चुअली एयर के लिए नहीं है बोल रहे, मेरे को एयर भी चेक करवाना था मेरे गाड़ी में। सो अभी थोड़ा सा आगे पे है बोल रहे एयर वाले। सो अपन आगे जाके एयर चेक कराएंगे, फिर निकलेंगे।
सो पेट्रोल पंप से थोड़ा आगे आने के बाद में अपने को एयर प्रेशर की दुकान मिल गई है। एक्चुअली मेरे को नाइट्रोजन भरवाना था, बट नाइट्रोजन मिल ही नहीं रहा था। सो अभी नॉर्मल एयर से ही अपन काम चला लेते हैं। सो अपन अभी एयर भराते हैं यहाँ पे। ये देखिए अपनी गाड़ी यहाँ पे, ये पीछे पे लगेज है और ये अपना कुशन टाइप में है, थोड़ा सा सॉफ्ट रहना रहेगा बोल के लगा लिया था मैं। इसमें कैमरा एक्सेसरीज सब है मेरी, पीछे में कपड़े हैं। सो ये वाला पूरा नलदुर्ग फोर्ट एरिया है, नलदुर्ग है ये, ये देखिए फोर्ट है ये नलदुर्ग फोर्ट, तुलजापुर से थोड़ा सा पहले आता है। हम लोग इसके पहले भी यहाँ पे आए थे। बहुत मस्त प्लेस है वो, एक दिन भी आपको कम पड़ेगा जब आप अंदर घूमने के लिए जाओगे तो। बहुत ही मस्त एरिया है, अंदर पे बहुत व्यू पॉइंट्स, अच्छे अच्छे व्यू पॉइंट्स, बहुत ज़्यादा ही मस्त है वो अंदर पे एरिया। सो एक नंबर है भाई यहाँ पे तो पूरा। ये देखिए यहाँ पे बाजू में लेक है, बहुत मस्त व्यू लग रहा है यहाँ से। और पानी देखिए कितना ऊपर तक है, अगर बारिश आएगी पूरा ऊपर से तो इधर पे आ जाएगा पूरा पानी, ऊपर रोड पे उतना भरा हुआ है। मस्त है, एक नंबर व्यू है भाई, बहुत ज़बरदस्त प्लेस है ये। सो यहाँ से पुणे 175 किलोमीटर्स कुछ बता रहा है भाई साहब। मैं 40-50 किलोमीटर्स ऐसे आया वहाँ से, बट मुझे एक पेट्रोल पंप नहीं दिखा भाई, एक भी पेट्रोल पंप नहीं है यहाँ पे। बहुत दिक्कत हो रही है पेट्रोल के लिए ऐसे में तो। अब देखिए यहाँ पे वो साइड पे भी नहीं है ना ये साइड पे भी नहीं है पेट्रोल पंप। सो हम यहाँ से पीछे से एक को पूछे थे, उसने बोला बस आगे पे है पेट्रोल पंप, बट जब से देखते आ रहा हूँ मैं एक भी पेट्रोल पंप नहीं दिख रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो मेरा पूरा एम्प्टी बता रहा है, पूरा पेट्रोल पंप तो मिल ही नहीं रहा है। देखते हैं अब आगे पे पेट्रोल पंप मिलता है या नहीं मिलता है, let's see. भाई साहब बहुत खुशी हो रही है मुझे, 50 किलोमीटर्स ऐसे आया, वहाँ पे देखो आगे पे पेट्रोल पंप दिखा है मुझे। लिटरली भाई बहुत ज़्यादा देखो एम्प्टी बता रहा है पूरा, अगर बंद हो जाती तो बहुत दिक्कत होती मुझे, बट फाइनली हमको पेट्रोल पंप मिल चुका है। पेट्रोल मिल जाए यहाँ पे सो बहुत अच्छा होगा। चलो पेट्रोल है यहाँ पे, अपन पेट्रोल भराते हैं यहाँ से, फिर यहाँ से निकलते हैं। भाई बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने यहाँ पे पेट्रोल पंप खोला, वरना मैं तो लटक ही जाता भाई साहब।
ये भाई मेरा Insta I'd पूछ रहे थे, उन्होंने मेरी गाड़ी देखी और पूछा भाई कहाँ से हो। सो मैंने उनको मेरा Insta I'd YouTube का दिया और मेरा स्टिकर भी उनको दिया मैंने। भाई ने फिर मेरे को एड्रेस अच्छे से समझाया और उसके बाद में मैं वहाँ से निकला और भाई ने बोला बहुत अच्छा है, प्रोफाइल चेक किया और बोला फिर फॉलो बैक भी करना मेरे को। सो बोला ठीक है भाई ज़रूर करेंगे आपको। सो वो एड्रेस समझाया उन्होंने, फिर अपन यहाँ से निकले। फिर भाई ने एड्रेस समझाया, फिर हम यहाँ से निकले। Thank you दादा।
सो गाइस अपन पूना में इंटर कर चुके हैं अभी। ट्रैफिक देखिए भाई, इतना ट्रैफिक है कि समझ में नहीं आ रहा अभी मेरे को। अभी तक मैं रीच हो जाना चाहिए था, बट अभी फोर आवर्स बता रहा है मुझे और 160 किलोमीटर्स के पास में है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है भाई, बहुत ही मतलब पूछो मत, इतनी गंदा, इतना गंदा ट्रैफिक है ना यहाँ पे, पता नहीं। देखो ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है यहाँ पे। एक्चुअली अभी तक मैं जहाँ मेरा डेस्टिनेशन है वहाँ पहुँच जाना चाहिए था, बट मैं अभी पहुँचा नहीं हूँ यहाँ पे। और इतना बुरा बुरा चलाते ना भाई यहाँ के लोग, आप पूछो ना को अपने हैदराबाद समझा था, हैदराबाद से सौ गुना बढ़ के है भाई यहाँ पे लोग। हाँ समझ में नहीं आ रहा, इतना रश है, इतना ट्रैफिक, इतना मार्केट एरिया, बहुत मतलब पूछो ही मत मेरे से, उतना गंदा वाला एक्सपीरियंस है मेरा यहाँ पे पूना में। भाई यहाँ पे गूगल मैप भी इतना घुमा रहा, इतना घुमा रहा ना भाई पूछो मत। गूगल मैप की वजह से मैंने पचास से सौ किलोमीटर मतलब पूछो ही मत, उतना ज़्यादा घूम के बहुत बुरा वाला फंसा हूँ मैं। गूगल मैप पे कभी भरोसा मत करना पूना में। ये जो सामने भैया जा रहे हैं ना, बाइकर है एक्चुअली, उनके मतलब उन्होंने जो पहने थे हेलमेट वगैरह देख के मैं पहचान लिया था। सो उनको मैंने साइड में रुकाने के लिए बोला तो उन्होंने साइड में रुकाया एंड उन्होंने बोला यहाँ से मैं आपको रास्ता बता दूंगा आगे पे, वहाँ से आप चले जाना, एक ही रास्ता है। सो उनको मैं रिक्वेस्ट किया तो उन्होंने मुझे रास्ता बताया, बताने के लिए वो मेरे साथ में भी चल रहे। सो उन्होंने बोला आगे पे मैं आपको छोड़ दूंगा, आप वहाँ से चले जाना। सो ये भैया ने बहुत हेल्प की मेरी। सो भाई thank you so much भैया, आप मेरे लिए इतना रास्ता बताने के लिए आ रहे हैं आप मेरे साथ में, thank you so much.
भाई साहब यहाँ पे कितने ब्रिज है देखो, एक दो तीन, फिर ये तीन ब्रिज ऐसे जा रहे, वो सामने से ऐसा ब्रिज आ रहा, कौन सा ब्रिज, ब्रिज किधर को जा रहा, कौन किधर से आ रहा, कुछ भी समझ नहीं आ रहा मेरे को। भाई साहब देखो ये एक ब्रिज, ये एक ब्रिज, और यहाँ से दो ब्रिज, और ये ब्रिज इधर को जा रहा। भाई भाई साहब कितने सारे ब्रिज है यहाँ पे, एक एक सिटी से, मतलब लाइक एक सिटी में इतने सारे ब्रिज, भाई बहुत ज़्यादा है भाई। ये ब्रिज है क्या है समझ में नहीं आ रहा मेरे को बैगन, इतने सारे ब्रिज आप कौन लगाता भाई। भाई साहब ये ब्रिज के चक्कर में ना भाई मैं एक ब्रिज चढ़ने का एक ब्रिज चढ़ गया, सो मेरा पचास सौ किलोमीटर मेरा घूम के आया भाई। इतने सारे ब्रिज है यहाँ पे पूना में कि पूछो ही मत आप। सो फाइनली गाइस अपन आ चुके हैं तारों के शहर मुंबई में। <laughs> अपन फाइनली मुंबई आ गए हैं। मुंबई में देखो भाई कितनी बड़ी बड़ी बिल्डिंगें हैं, कितना बड़ा रोड है ये तो भाई। देखो कितने सारे बिल्डिंग्स हैं यहाँ पे, बहुत ही मस्त सिटी है। बट अपन थोड़ा सा लेट हो चुके हैं आने के लिए, अपन को आते आते बहुत ज़्यादा ही देर हो चुकी है। सो अपन जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी जाने की कोशिश कर रहे हैं, बट जितना जल्दी सोच रहे थे उतना लेट हो रहा है। एक्चुअली अपन रीच टाइम सिक्स थर्टी और सेवन ऐसे सोचे थे, बट अपन को आते आते ग्यारह बज चुके हैं यहाँ पे। सो अपन अभी जा रहे हैं, अपने को थाने जाना है प्रतीक दादा के घर पे, वहाँ पे दादा से मिलना है अपने को। सो वहाँ पे अपन जा रहे हैं अभी। अरे क्या लॉरिया लॉरिया है भाई, आगे पे लॉरी, पीछे पे लॉरी, इधर पे लॉरी, उधर पे लॉरी, अपनी चौरसिया लॉरियों में फंस गई भाई। एक साइड से जाने का छोड़ के इधर लॉरी उधर लॉरी हो गई और अपन अटक गए बीच में। ये बस ऐसा दिख रहा ना भाई जैसे कि मैं बीच में फंस गया हूँ। ये यहाँ से गाड़ी भी नहीं निकाल सकते अपन, बीच में अटक गया हूँ मैं यहाँ पे भी। ये अक्खल ही नहीं रहता ये लॉरी वालों को, दिमाग ख़राब करके रखा है ये लोगों ने। देखो पिछले दो किलोमीटर से ऐसे ही कर रहे हैं ये लोग, ऐसे ही जा रहे, ना साइड दे रहे, ना जाने दे रहे, ना आने दे रहे। भाई साहब नवी मुंबई फाइनली अपन आ चुके हैं मुंबई में। मुंबई मुंबई बोलते भाई, लव नवी मुंबई। फाइनली अपन आ चुके हैं भाई।
सो अपन अभी नियर बाई आ चुके हैं लोकेशन के, अपने लोकेशन जो भिजाया था दादा ने वहाँ पे आ चुके हैं। सो जस्ट अभी मेरी उनसे बात हुई, उन्होंने बोला हाँ आ रहा हूँ मैं नीचे, उनका घर यहीं पे कहीं पे है। सो उन्होंने बोला आ रहा हूँ मैं दो मिनट में, कॉल आया मुझे।
सो, उन्होंने बोला है कि वो आ रहे हैं अभी नीचे दो मिनट में। सो अपन वेट कर रहे हैं उनका। सो, प्रतीक दादा आ चुके हैं फाइनली यहीं पे उनका घर है। सो, बता रहे वहाँ पे उनका घर है वहाँ पे जाना जाना है। सो, दादा ने मुझे बोला कि गाड़ी वहाँ पे लेना है तो उन्होंने बोला कि आप गाड़ी से उतरो मैं गाड़ी लेके अंदर पे आऊँगा आप वहाँ से पैदल वहाँ पे चले जाना। सो दादा वो दादा को मैंने गाड़ी दी। सो दादा अंदर पे लेके आया मैं वहाँ से पैदल चला गया वहाँ से।